Welcome to English Grammar Stage.
आज की इस वीडियो में हम लोग इन वाक्यों को अनुवाद करना सीखेंगे। जैसे हमें दिया गया है, Aaj Somwar hai, kal chhutti hai, आज बुधवार नहीं है। तो ऐसे वाक्यों को angreji mein anuvad करना सीखते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, पहले आप नियम समझ लीजिए, नियम क्या होता है। सबसे पहले आपको इट लगाना है, I T, ठीक, इट. फिर उसके बाद अगर लास्ट में है है तो इज आएगा, था है तो वाज आएगा, और होगा है तो विल बी आएगा। तीन चीज़ याद रखना, अगर है है तो है के लिए इज लगाना है, था है तो वाज लगाना है, और होगा बाद में दिया गया हो तो विल बी लगाना है, विल बी. ये तीन चीज़ें आपको याद रखना है, ठीक। तो ज़्यादातर आपको है मिलता है तो है के साथ आपको इज लगाना है, इट इज. उसके बाद जो ये बीच में लिखा गया हो इसको लिखना है। तो इसको सोमवार को angreji में क्या कहते हैं, Monday, M O N D A Y. फिर इसके बाद जो पहले शुरुआत में जो शब्द लिखा हो उसको सबसे लास्ट में रखना है। तो आज, आज की अंग्रेजी क्या होती है, यहाँ हमने लिख रखा है। आज की अंग्रेजी होती है टुडे, और बीते हुए कल की अंग्रेजी होती है यस्टरडे। स्पेलिंग बता देते हैं, Y E S T E R D A Y, yesterday means बीता हुआ कल। T O D A Y today, today means आज। T O M O double R O W tomorrow, tomorrow means आने वाला कल। और हॉलीडे मीन्स होती है छुट्टी, H O L I D A Y, ठीक, हॉलीडे मीन्स छुट्टी। तो आज की अंग्रेजी क्या हमने बताई, टुडे, तो T O D A Y. ये देखिए वाक्य बन गया, it is Monday today, it is Monday today, है ना। तो आपको ऐसे ही आगे भी करना है। चलिए दूसरा वाक्य देखते हैं, kal chhutti hai. तो पहले क्या लिखेंगे, इट, फिर है आया है तो क्या लगेगा, इज. और छुट्टी की अंग्रेजी अभी हमने बताई holiday, H O L I D A Y. और कल की अंग्रेजी, तो देखिए है जो है दिया गया है वो भविष्य काल के लिए दिया गया है, जबकि होना चाहिए था होगा, कल छुट्टी होगी, इस प्रकार होना चाहिए। लेकिन इसमें प्रेजेंट टेंस भी हम दर्शा सकते हैं टुमारो के साथ। तो ये जो कल दिया गया है ये आने वाले कल की बात की जा रही है। It is holiday tomorrow, T O M O double R O W, it is holiday tomorrow. अगला, आज बुधवार नहीं है, इट इज, देखिए अगर नहीं शब्द आ जाए तो इज के तुरंत बाद आपको नाट लगा देना है, नाट मीन्स नहीं होता है, ठीक। इसको भी आप लोग लिख लीजिएगा, N O T not, not means नहीं।
It is not बुधवार की अंग्रेजी Wednesday, W E D N E S D A Y, और आज की अंग्रेजी today. It is not Wednesday today. ठीक, अगला वाक्य दिया गया है kal mangalvar tha, तो सबसे पहले हम लिखेंगे इट, अब था के लिए हमने बताया था वाज, तो यहाँ पर आ जाएगा वाज। मंगलवार की अंग्रेजी Tuesday, T U E S D A Y. और कल, कल ये बीते हुए कल की बात की जा रही है, कैसे पता चलता है? था शब्द से पता चलता है, तो इसकी अंग्रेजी हो जाएगी yesterday, Y E S T E R D A Y, yesterday. कल होली है। देखिए कभी-कभी दो प्रकार से वाक्य बना के दे दिए जाते हैं, तो दोनों प्रकार के वाक्य सही होते हैं। जैसे मैं इसको आपको दो तरह से बना के दिखाता हूँ। पहले आप लिखेंगे it is Holi, H O L I, और कल की अंग्रेजी tomorrow, T O double M T O M O double R O W, ये होती है spelling. It is Holi tomorrow. अगर हॉलीडे लिख देते तो उसका मतलब होता है छुट्टी, और होली एक त्यौहार होता है, तो kal chhutti hai, इट इज होली टुमारो। इसके अलावा आप एक और इसको दूसरी प्रकार से कैसे बना सकते हैं, कल होली है, इसके लिए आप लिख सकते हैं टुमारो इज होली। ये भी आप सही है, ये भी वाक्य सही है, लेकिन आपको अपने तरीके से बनाना है, जो जेन्युइन तरीका होता है ये तरीका अच्छा होता है। इट इज होली टुमारो, ठीक, तो आपको इस तरह से बनाने हैं। परसों रविवार है, तो देखिए परसों जो दिया गया है इसकी भी अंग्रेजी अभी हमने नहीं बताई है, तो इसकी अंग्रेजी आप लोग लिख लीजिएगा। आने वाले परसों की अंग्रेजी होती है day after tomorrow, day after tomorrow, T O M O double R O W, spelling ध्यान दीजिएगा, D A Y A F T E R T O M O double R O W, day after tomorrow माने परसों, जो आने वाला परसों होता है। अगर बीता हुआ परसों की बात की जाए तो day before yesterday, day before yesterday, Y E S T E R D A Y, D A Y F B E F O R E Y E S T E R D A Y, day before yesterday means बीता हुआ परसों। ठीक, तो यहाँ पर आ गया है परसों रविवार है, तो आप लिखेंगे इट इज, इट इज, अब इसकी अंग्रेजी हमको लिखना है, तो रविवार की अंग्रेजी होती है संडे, और परसों की अंग्रेजी अभी हमने बताई है डे आफ्टर टुमारो, T O double M, T O M O double R O W, ये होती है T O M O double R O W, tomorrow. ठीक, अब इसके बाद कल शनिवार होगा। देखिए यहाँ पर होगा आ गया है, तो आप क्या लिखेंगे, will be, है ना। तो पहले लिखेंगे it will be, it will be सन, शनिचर की, शनिवार की अंग्रेजी क्या होती है, Saturday, S A T U R D A Y, it will be Saturday. और कल की अंग्रेजी tomorrow, T O M O double R O W. इसके बाद परसों बृहस्पतिवार था, तो देखिए ये परसों बीते हुए परसों की बात की जा रही है, तो पहले लिखेंगे इट वाज, बृहस्पतिवार की क्या होती है, थर्सडे, तो थर्सडे की spelling T H U R S D A Y. परसों day before yesterday, day before yesterday, Y E S T E R D A Y. दो परसों की अंग्रेजी होती हैं। पहली अंग्रेजी जो बीते हुए परसों की अंग्रेजी होती है वो ये होती है, और जो आने वाले परसों की अंग्रेजी होती है डे आफ्टर टुमारो। हमने अभी ऊपर यहाँ पर लिखा दिया है, तो आप लोग इनको भी नोटबुक में नोट कर लें। अब हम आपको थोड़ा सा जल्दी जल्दी वाक्य करके बताते हैं, इनको आप लोग समझ लीजिएगा। जैसे दे दिया जाए आज सोमवार नहीं है, तो लिखेंगे टुडे इज नॉट मंडे. ये दूसरा तरीका हमने जो बताया था उस तरीके से इसको बना दिया है, लेकिन आपको जो सही तरीके से बनाना है वो ये तरीका है, it is not Monday today. ठीक, kal mangalvar tha, इट वाज ट्यूजडे यस्टरडे। इसको दूसरी प्रकार से अगर बनाना चाहें तो आप इस प्रकार बना सकते हैं, यस्टरडे वाज ट्यूजडे। ठीक, आज बुधवार है, इट इज वेडनेसडे टुडे. फिर से देखिए, आज बुधवार है, इट इज वेडनेसडे टुडे. अगर यहाँ पर कह दिया जाए आज रविवार है, तो केवल इसको बस बदलना है, वेडनेसडे के जगह पर संडे आ जाएगा और पूरा जो वाक्य होगा उसी प्रकार रहेगा। परसों दिवाली है, it is Diwali day after tomorrow. कल छुट्टी नहीं है, टुमारो इज नॉट हॉलीडे. या फिर इसको हम इस प्रकार बना सकते हैं, it is not holiday Tomorrow, T O M O double R O W. ये भी सही तरीका है। आप दो प्रकार से वाक्यों को बना सकते हैं, ठीक। अब आपके लिए ये सवाल जो दिया गया है, ये नीचे वाला वाक्य, इसको आपको कमेंट बॉक्स में बताना है इसका क्या translation होगा। कल की छुट्टी थी, बहुत ही सरल translation होगा। आपको अगर समझ में आया होगा तो आप इसका अनुवाद ज़रूर बता लेंगे, तो कमेंट में आप लोग ज़रूर बताइएगा। और बेसिक अंग्रेजी सीखने के लिए हमारे चैनल से जुड़ जाइएगा। हम आपको रेगुलर एक न एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराते रहेंगे, आप आसानी से अंग्रेजी सीख जाएंगे। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। Thank you.